नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे bldc motor के बारे में। तो इस वीडियो में जो मेन कंटेंट कवर किए जाएंगे उसमें इंट्रोडक्शन टू bldc motor और इसके बाद इसका bldc motor का प्रिंसिपल क्या होता है, इसकी क्वालिटीज़ क्या हैं और कंस्ट्रक्शन कैसी होती है इसकी, कितने प्रकार की bldc motor हैं और उनके यूजेस एंड एप्लीकेशंस क्या होती हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले BLDC की फुल फॉर्म क्या होती है, तो ब्रशलेस डायरेक्ट करंट मोटर इसकी फुल फॉर्म होती है। इसका जो मेन फंक्शन होता है, जैसे कि कन्वेंशनल मोटर का होता है वैसे इसका फंक्शन है कि ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। जैसा कि नाम बता रहा है तो इसमें brushes एंड commutator का यूज नहीं होता, ये पावर्ड बाय डीसी होती है कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करके फिर इसको सप्लाई दी जाती है। इलेक्ट्रॉनिकली कम्यूटेटेड मोटर भी कहते हैं इसके। तो अब हम प्रिंसिपल के बारे में बात कर लेते हैं। इसका प्रिंसिपल क्या होता है? It works on the principle similar to brush DC motor. तो according to Lorentz force law, whenever a current carrying conductor is placed in magnetic field it experiences a force. कि जब भी हम करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, जैसे कि रोटर होता है, तो वो उस वो फोर्स एग्जर्ट करता है और कंसीक्वेंस ऑफ रिएक्शन फोर्सेस, तो magnet get an equal and opposite reaction, जिसके कारण उसको मूवमेंट मिलती है और वो रोटेट करता है। तो इस प्रकार इसका ये प्रिंसिपल है। अब हम qualities of BLDC motor के बारे में बात करेंगे। तो ये इसकी जो सबसे बड़ी क्वालिटी है, एक हाई स्पीड और लेस नॉइस और हाई टॉर्क ये जनरेट करती है। तो क्योंकि इसमें brushes और commutator नहीं होते, इसलिए इसमें फ्रिक्शन नहीं होता, जिसके कारण इसकी जो ये स्पीड हाई स्पीड रहती है और हाई टॉर्क रहता है। और इसमें परमानेंट मैग्नेट यूज करते हैं हम इलेक्ट्रोमैग्नेट की जगह। तो परमानेंट मैग्नेट की ये क्वालिटी होती है कि लेस एनर्जी और लेस हीट लॉसेज होते हैं इसमें और फ्रिक्शन लेस होती है। तो इसमें जो लेस एनर्जी, जैसे इसमें 10 या 15 वाट तक की भी फ़ैन की मोटर कंज्यूम करती है, वैसे नॉर्मली हमारे पास 100-100 वाट की जो मोटर्स होती है वो। अब हम इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। BLDC जो मोटर की एक्चुअल कंस्ट्रक्शन दिखाई गई है डायग्राम में, तो इसमें एक स्टेटर और रोटर होता है। जैसे रोटर है, बीच में रोटेटिंग पार्ट होता है और बाद में ये चारों तरफ इसके वाइंडिंग, जो स्टेटर की जो वाइंडिंग दिखाई गई है, तो इसमें ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल जनरेट करते हैं। तो हाफ रेवोल्यूशन के बाद इसके जो पोलैरिटी चेंज की जाती है, जिसके, जिससे इसको रोटर को जो परमानेंट मैग्नेट है इसको कंटिन्यूस मूवमेंट मिलती रहती है। और स्टेक्ड स्टील की लेमिनेशन बनी होती है इसकी।
आगे के वीडियो में मैं इसकी प्रॉपर वर्किंग आपको वर्किंग की डिटेल बताऊंगा। अब इसके types of BLDC motor के बारे में हम देख लेते हैं। इसमें दो प्रकार की मोटर्स होती हैं। एक inner rotor type BLDC motor होती हैं, जिसमें इसके जो रोटेटिंग पार्ट होता है वो सेंटर में होता है, जिसको रोटर कहते हैं, और वो परमानेंट मैग्नेट होती है, जैसे फ़ैन की motor होती है। और outer rotor type BLDC motor में जो आउटर पार्ट इसका मूव मूवेबल होता है और इनर पार्ट स्टेशनरी होता है। अब हम इसकी यूजेस एंड एप्लीकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। इसका जो सबसे पहला यूज है, जैसे घरों में डोमेस्टिक फैंस होते हैं, सीलिंग फ़ैन है, आजकल बहुत इनका ट्रेंड चल रहा है bldc fan का, क्योंकि ये कम एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं और इन नॉइसलेस भी होते हैं। इसके अलावा जो cnc मशीन टूल होते हैं, इनमें फीड ड्राइव सिस्टम में इसका यूज किया जाता है bldc motor का, और सर्वो motor में यूज करते हैं। इंडस्ट्रियल रोबोटिक जो सिस्टम है उसमें एक्चुएटर में यूज करते हैं, और मोशन कंट्रोल डिवाइसेस में और एक्सट्रूडर ड्राइव मोटर्स में भी इसका यूज करते हैं। तो आशा है आपको इसका अच्छी तरह समझ आ गया होगा, और इसी तरह वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ बने रहें। Thank.